करेंगे और कब कब उपयोग करेंगे तो फायदेमध है सबसे पहले तो शिला जित के बारे में जान लीजे कि आपके आस पास आसानी से मिल जाएगी और शदी ऐसे तो इसका नाम आप सुने होंगे अन्यकई बिमारियों के इलाज में लेकिन आज हम सभी मुत्र संबंधित व जानेंगे ये आपको हिमाले परवत से आसानी से मिलती है और ये कमाल की ओश्यदी है जो कि कई सो सालों के बाद पोधों से ये उत्पन होकर के शिला पर यानि की परवतों पर मिल जाती है और शिला जीती से लिए कहा जाता है यानि कि शिला मतलब परवत पर भी विजय प्रा शिलाजित गुर्दे और मुत्राशय को स्वस्थ रखता है यह मुत्र में जलन और पथरी से छुटकारा दिलाता है गुर्दे की कारेशमता को बढ़ा कर कई सारी परेशानियों को भी कम कर देता है इसके साथ ही यह मुत्राशय को स्वस्थ रखने में मदद करती है इसलिए इसका सेवन काफे लापकारी है इसका सेवन कैसे करना है आपको चाहिए होगा इसके लिए एक लिटर पानी और उसके साथ साथ चाहिए होगा आपको एक मटर के दाने के बराबर हर रोज शिलाजीत उससे कम भी ले सकते हैं आधे मटर के दाने के बराबर भी ले सकते हैं करना क्या है एक लिटर पानी में इसको घोल देना है आपको और पूरे दिन में 24 घंटे में धीरे धीरे पीना है कम से कम 3-4 बार में तो पीजिये ही ध्यान रखें एक या दो बार में इसको फिनिश नहीं करना है नहीं तो आपके लिए फायदे मंद नहीं होगी कमाल की ओशदी है ये इसके पुनतह लाभों के बारे में आप सभी जानना चाहते हैं कि कौन-कौन सी बिमारी में किस मात्रा में इस्तेमाल करना है कहां-कहां मिलती है ये और क्या इसके गुन है और कौन-कौन से इसके दोश है यानि कि कब इसका इस्तेमाल करना चाहिए और क शिला जीत वाले प्लेलिस्ट में आप देखेंगे कि छोटे छोटे वीडियो भी हैं और एक बड़ा वीडियो होगा जिसमें कि सभी बीमारियों को दूर करने के संबंद में एक साथ बताया होगा और इसकी प्रकृती कहां से मिलती है इसके गुण धर्म क्या है अब कुछ के उपयोग करने से पहले पूरा एपिसोड वो जरूर देख लें क्योंकि आपके लिए कमाल की जानकारी मिलेगी उसमें और पूरे जीवन वो काम आएगी एक बार आपका 10-15 मिनाट लगेगा लेकिन आपके पूरे जीवन काम आएगा इसलिए उस एपिसोड को देखने के ब ले लाइक कीजी वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया शेर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी जरूरत है और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल हैं तो हमाने वाले दिनों में उन टोपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही विदा लेते हैं इस एपिसोड से जुड़ेंगे नए एपिसोड में तब तक आप सभी खुश रहें स्वास्त रहें धन्यवाद नमस्कार दोस्तों